Welcome friends, Graduater vlogs में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं bonus shares है, काफ़ी अच्छा सा bonus shares है। आफ्टर मैं आपको सब एनालाइज कराऊंगा, पे एंड एनालाइज कराऊंगा, साथ साथ इस कंपनी ने एक साल में कितना रिटर्न दिया है एंड then इसकी पी रेशियो की मैं आपको एनालाइज कराऊंगा। आफ्टर सब एनालाइज के बाद आपको तय करना है कि इस कंपनी का शेयर प्राइस लेना या नहीं लेना है। बेसिकली मैं आपको इसका लास्ट रिकॉर्डिंग डेट भी बताऊंगा, उसके अंदर ही आप बाय करेंगे तो आपको इसका बोनस का शेयर जो भी फ़ायदा होगा आपको मिल जाएगा। बोनस का फ़ायदा आप ज़रूर उठा सकते हैं, बट फ्रेंड्स आपको तय करना है कि इस कंपनी का शेयर लेना है या नहीं लेना। फ्रेंड्स मैं बात कर रहा हूँ IndiaMART InterMESH Ltd इस कंपनी की। सो फ्रेंड्स फिलहाल इस समय इस कंपनी का जो शेयर प्राइस चल रहा है 5800 इस कंपनी का फिलहाल अभी शेयर प्राइस चल रहा है। काफ़ी बड़ा शेयर प्राइस है, this is very big share price हम कह सकते हैं इस समय। तो फ्रेंड्स इस कंपनी की थोड़ी एक साल की रिटर्न की हम बात करेंगे तो एक साल की रिटर्न में हम देख सकते हैं इस कंपनी ने 39% का आपको रिटर्न दिया है। 39% इज़ ओके बेटर कह सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, क्यों क्योंकि बेसिकली हम इक्विटी में लगा लगाते हैं तो प्लस जब भी हम रिस्क लेकर जब भी हम शेयर लेते हैं तब तो हमारा एक्सपेक्टेशन ये रहता है कि मैक्सिममली एक मोर देन 90% आपको रिटर्न मिले। इक्विटी में बेसिकली सबका यही रहता है इंटेंशन, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न हमें वहाँ से मिले, जो कि हम जब भी हम मतलब ऐसे रिस्क वाले कंपनी में जब भी हम निवेश करते हैं, जैसे वे ये एक रिस्क कंपनी है, आपको मैं बताऊंगा ये रिस्क कंपनी क्यों है। तो friends this is a very 39% आपको रिटर्न देखने को मिलेगा एक साल में। जब हम मतलब सेफ कंपनी की हम बात करेंगे तो आप टाटा ग्रुप की हम बात बात कर सकते हैं, क्योंकि Tata group is a very best group हम कह सकते हैं। तो इंडिया में हमारे जब भी निवेश करना हो तो लॉन्ग टर्म के लिए आप वहाँ पर कभी भी निवेश कर सकते हैं, क्योंकि this is a trusted company, plus आपको वहाँ से काफ़ी अच्छा सा रिटर्न आप भी आपको यहाँ से देखने को मिल सकता है टाटा ग्रुप से। बट फ्रेंड्स ये कंपनी का शेयर प्राइस भी हाई है, प्लस इसका पी रेशियो की मैं बात करूँगा तो 62 is a P ratio है। ओके, पी रेशियो जो फिलहाल अब जिस समय मार्केट का प्राइस भाव चल रहा है तो उससे कंपेयर पी एंड एल से मतलब नेट प्रॉफिट पर कंपेयर करेंगे तो इस समय इस कंपनी का जो शेयर प्राइस चल रहा है तो आपको ये ओवर वैल्यूएशन पर दिखाई देता है। पी रेशियो का देखने का मतलब है कि कंपनी अंडर वैल्यू है या ओवर वैल्यू है। सो फ्रेंड्स ओवर वैल्यू sixteen sixty two times आप इसका दुगना दाम दे रहे हो। Okay, this is a P ratio का यही एक मेन रीज़न है। जब भी हम पी रेशियो पढ़ते हैं तो आप कितने टाइम से वो पैसे दे रहे हो, this is sixty two times आप इस कंपनी का जो भी शेयर खरीदना चाहते हो तो 62 टाइम्स आप इस कंपनी का शेयर प्राइस दे रहे हो, मतलब उतना गुना आप पैसे दे रहे हो। तो फ्रेंड्स इस कंपनी का जो भी बोनस का शेयर है वन इस टू वन इतना रेशियो है फ्रेंड्स। आपके पास सौ शेयर होंगे तो आपको सौ शेयर बोनस में मिलेंगे। और साथ साथ इस कंपनी का लास्ट रिकॉर्डिंग डेट है 21 जून 2023 के अंदर ही आपको इस कंपनी का शेयर प्राइस लेना है, तभी आप बोनस का फ़ायदा उठा सकते हैं। Don't forget the date 21 June 2023 के अंदर ही आपको शेयर बाय करना है, तभी आप बोनस का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स कंपनी की पी एंड एल की हम बात करेंगे तो वाकई में कंपनी कैसा है, रेवेन्यू काफ़ी, मतलब रेवेन्यू मोस्ट प्रोबेबली इस कंपनी का जो शेयर प्राइस देखेंगे तो मैक्सिममली रेवेन्यू 5000 या 6000 के आसपास ही रहना चाहिए। एक्चुअली हम पी एंड एल देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कि कंपनी का रेवेन्यू कितना है और प्रॉफिट कितना है। चलिए फ्रेंड्स एक बार पी एंड एल देखते हैं इस कंपनी का। फ्रेंड्स ये रहा इस कंपनी का पी एंड एल है। बेसिकली कैसा है, पी एंड एल कभी भी स्ट्रांग होना चाहिए, तभी आप लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छा सा आपको मोमेंटम बन सकता है, तभी आप वहाँ से आप काफ़ी ज़्यादा रिटर्न ले सकते हैं। बट फ्रेंड्स कंपनी का, इस कंपनी का पी एंड एल देखेंगे तो अब फ़िलहाल जिस सिचुएशन पर अभी शेयर प्राइस है उस सिचुएशन की हम बात करेंगे तो मैक्सिममली कंपनी का जो टर्नओवर है वो तो एक थर्टी फाइव थाउजेंड क्रोर्स इतना उसका रेवेन्यू रहना चाहिए। बट जो उस कंपनी का रेवेन्यू है, ओनली रेवेन्यू आपको वन थाउजेंड के आसपास देखने को मिल सकता है, वन थाउजेंड फिफ्टी वन, मतलब काफ़ी लोवेस्ट रेवेन्यू है। ओके, इसीलिए शेयर का प्राइस हाई है, पी रेशियो इसीलिए सिक्सटी टू आपको देखने को मिल सकता है। Okay, sixty two is a very high P ratio आपको इस समय देखने को मिल सकता है। और साथ साथ नेट प्रॉफिट की हम बात करेंगे तो कंपनी का नेट प्रॉफिट आप यहाँ देख सकते हैं two seventy two, two hundred seventy two crores आपको नेट प्रॉफिट देखने को मिलेगा। मतलब लगभग लगभग कंपनी का ट्वेंटी परसेंट आपको यहाँ पर नेट प्रॉफिट मार्जिन देखने को मिल सकता है। वेरी बेस्ट है, twenty percent is a best margin हम कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स कंपनी का क्वार्टर फोर का भी आप रेवेन्यू चेक कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी का रेवेन्यू क्वार्टर फोर है और ये रहा quarter three, quarter two and quarter one. तो फ्रेंड्स आप ऐसे चेक कर सकते हैं कंपनी का जो भी रेवेन्यू होगा, ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। हम एग्जांपल के तौर पर देखेंगे तो आपको टोटली रेवेन्यू आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा टू एटी सेवन और यहाँ पर यहाँ सेम टू सेम आपको टू एटी सेवन ही देखने को मिलेगा दोनों क्वार्टर में से। क्वार्टर थर्ड की टू की बात करेंगे तो टू सिक्सटी सिक्स आपको देखने को मिलेगा। नेट प्रॉफिट का हम बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट में आपको यहाँ पर एक, एक मतलब एक रिड्यूस सा एक अमाउंट आपको देखने को मिलेगा और यहाँ sixty, sixty seven and eighty one आपको देखने को मिलेगा, आप सेवेंटी फोर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मतलब काफ़ी अच्छा सा ग्रोथ है। और यहाँ पर आपको एक्सपेंडिचर में आपको इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे-, देता है। आप यहाँ पर आपको एक्सपेंसेस में थोड़ा रिड्यूस होता हुआ दिखाई देता है।
तो फ्रेंड्स ये रहा कंपनी का पी एंड एल है। कंपनी का पी एंड एल काफ़ी अच्छा सा ही पी एंड एल है, बेस्ट पी एंड एल है, बट शेयर का जो प्राइस है ओवर वैल्यू है, ओवर वैल्यूएशन पर शेयर प्राइस चल रहा है, तो इसलिए कंपनी का जो भी बोनस का शेयर है काफ़ी अच्छा सा बोनस का शेयर हो सकता है। तो फ्रेंड्स आपको तय करना है कि इस कंपनी का बोनस का शेयर लेना है या नहीं लेना है। तो मेरे हिसाब से तो शेयर का प्राइस बहुत है, साथ साथ आपको चॉइस करना है। आ, मैंने आपको काफ़ी सारे मतलब पीछे मैंने एक दो तीन वीडियो डाल दिया है, तो वो वीडियो देख सकते हैं। उसका भी शेयर प्राइस काफ़ी अच्छा है, तो तब भी उस कंपनी में आप ट्राई कर सकते हैं बोनस ले, ले, लेने के लिए। तो इस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस जो है तो थोड़ा बड़ा है, सिक्सटी थाउजेंड है, मतलब सिक्स हंड्रेड है, सॉरी हाँ सिक्स थाउजेंड है बोनस का मतलब शेयर प्राइस है सिक्स सिक्स थाउजेंड के आसपास आपको बोनस का शेयर देखने को मिलेगा, तो इसलिए बहुत ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स आपको तय करना है कि इस कंपनी का शेयर लेना है नहीं लेना। स्मॉल वीडियो होता है, वीडियो के साथ लाइक और शेयर कीजिए फ्रेंड्स। धन्यवाद।